नमस्कार, स्वागत है आपका खबरों का पंचनामा में। मैं हूं आपके साथ सोनाली। हम लेकर आए हैं देश और दुनिया की पांच बड़ी खबरें, जिस पर चर्चा के लिए हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं Capital TV के एग्जीक्यूटिव एडिटर राजीव जी। राजीव जी, बहुत बहुत स्वागत है आपका।
धन्यवाद।
सबसे पहले नजर डालते हैं हेडलाइंस पर। ठग Sukesh Chandrashekhar ने Kejriwal सत्येंद्र पर लगाया आरोप, कहा एलजी को पत्र लिखने के बाद मिली धमकियां। महाराष्ट्र के पूर्व मंत्री Nawab Malik को बड़ा झटका, ED को मिली संपत्ति जब्त करने की अनुमति। बंगाल लॉटरी घोटाला मामले में CBI पहुंची Asansol Jail, टीएमसी नेता Anubrat Mandal से की पूछताछ। हिमाचल में पीएम मोदी ने मांगा एक और मौका, कहा Congress ने रक्षा सौदों में दलाली खाई। पाकिस्तान सेना ने की इमरान खान को घेरने की तैयारी, शहबाज शरीफ से कानूनी कार्रवाई की मांग की। आज की सबसे पहली खबर में बात करेंगे दिल्ली के सीएम ArvindKejriwal पर Sukesh Chandrashekhar के बड़े खुलासे की। महाठग Sukesh Chandrashekhar ने एक और letter बम फोड़ दिया है। इस बार उसके निशाने पर दिल्ली के मुख्यमंत्री ArvindKejriwal है। उसने अपने इस letter बम में कई बड़े खुलासे किए। उसने सीएम पर 50 करोड़ रुपए लेने का आरोप लगाया, साथ ही राज्यसभा की सीट ऑफर करने का भी दावा किया। वहीं Kejriwal ने इन आरोपों को नकारते हुए इसे बीजेपी की मनगढ़ंत कहानियां बताया है। राजीव जी, चंद्रशेखर के आरोपों को क्यों नकार रहे हैं Kejriwal?
देखिए, Kejriwal तो नकारेगा ही, लेकिन सबसे बड़ी बात है कि जो आरोप लगाए गए हैं उस आरोप के पीछे सच्चाई हो सकती है या नहीं, क्योंकि ArvindKejriwal पर ऐसे आरोप पहले भी लगे हैं और उन आरोपों के बावजूद ArvindKejriwal ने वो काम किया है जो उनके अपने ही लोगों ने लगाया था।
जी। जी।
वो आरोप अगर आम आदमी पार्टी के नेताओं ने, बड़े नेताओं ने, इसके आसपास के नेताओं ने लगाया तो इसका मतलब है कि Kejriwal की पूरी कंपनी में गड़बड़ी है। अब Sukesh Chandrashekhar के आरोप पर क्यों न हम विश्वास करें, इसके पीछे भी कारण होना चाहिए। भारतीय जनता पार्टी का नाम लेकर ArvindKejriwal बाहर निकलने की कोशिश करेंगे, लेकिन क्या Sukesh Chandrashekhar ने जो बातें कही है कि सत्येंद्र जैन को 10 करोड़ रुपया प्रोटेक्शन मनी दी, वो गलत है, या फिर Sukesh Chandrashekhar ने इतना कहा है कि अरविंद Kejriwal फोन की जांच करवा ले, सत्येंद्र जैन के फोन से ही अरविंद Kejriwal से उनकी बातचीत हुई थी। आखिरकार अरविंद Kejriwal के साथ उनकी मीटिंग हुई। अगर सुकेश का आरोप गलत है तो अरविंद Kejriwal उनसे मिलने के लिए क्यों गए, डिनर पार्टी क्यों की? और सुकेश ने यहां तक कहा है कि राज्यसभा सीट के लिए 50 करोड़ रुपया वसूला भी और दूसरे लोगों से बोला कि और आप 500 करोड़ रुपया वसूल कर दो दूसरे बिजनेसमैन से प्रलोभन देकर, या फिर किसी भी स्तर पर आम आदमी पार्टी के लिए 500 करोड़ रुपया इकट्ठा करो तो तुम्हें राज्यसभा की सीट दी जाएगी। अब Kejriwal के ऊपर जो आरोप लगे हैं, उससे पहले भी तो एस डी गुप्ता, एन डी गुप्ता को जब राज्यसभा भेजा गया था तो यही आरोप थे, और दोनों ही बिजनेसमैन हैं, आम आदमी पार्टी से बाहर के लोग, और आम आदमी पार्टी के 3 सांसद बनाए जाने थे राज्यसभा में दिल्ली के, उसमें से 2 सीट अरविंद Kejriwal ने बेच दी, जिससे आपके अंदर ही हड़कंप मच गया, कई नेताओं ने पार्टी छोड़ दी। तो इसका मतलब है कि सुकेश ने जो जो सबूत दिए हैं उसमें सच्चाई है, और इस letter के कारण ही अब Kejriwal के खिलाफ इसकी जांच होगी। सत्येंद्र जैन के फोन नंबर खंगाले जाएंगे, उसके पहले के रिकॉर्ड निकलेंगे, और फिर जहां जहां मीटिंग की बात की है, डिनर पार्टी की बात की है, वो भी सबूत मिलेंगे। जिस तरीके से सुकेश के आसपास के दूसरे लोग फंसे हैं ठगी में, उसी तरीके से अरविंद Kejriwal भी इस पूरे ठगी कांड में पकड़े जाएंगे और इनके ऊपर जो आरोप लग रहे हैं वो सब सच साबित होने वाला है।
जी जी बिल्कुल। तो जहां दिल्ली में Sukesh Chandrashekhar के letter बम से Kejriwal की टेंशन बढ़ गई है, वहीं महाराष्ट्र के पूर्व मंत्री Nawab Malik की भी मुश्किलें कम होने का नाम नहीं ले रही हैं, क्योंकि ED को मलिक की संपत्ति को जब्त करने की अनुमति दे दी गई है। अब केंद्रीय जांच एजेंसी ED मलिक और उनके रिश्तेदारों की संपत्ति को जब्त करने की प्रक्रिया आगे बढ़ाएगी। राजीव जी, ED का कितना बड़ा एक्शन?
देखिए, ये बड़ा एक्शन है जिसके लिए बहुत दिनों से तैयारी चल रही थी, क्योंकि Nawab Malik तो पिछले फरवरी से ही जेल के अंदर है, उसके ऊपर कई बड़े आरोप लगे हैं और उन आरोपों में सबसे गंभीर आरोप जो है, जिसको कोर्ट ने भी माना है कि प्रथम दृष्टया ये दिखाई पड़ रहा है कि Nawab Malik का सीधा कनेक्शन दाऊद इब्राहिम से था और दाऊद इब्राहिम की बहन हसीना पारकर के साथ मिलकर इसने अवैध जमीन कब्जा किया और उसके साथ जो पैसे ये लोग इकट्ठा कर रहा था वो डी कंपनी को जा रहा था, दाऊद इब्राहिम को जा रहा था, और दाऊद इब्राहिम उस पैसे का इस्तेमाल टेरर फंडिंग के लिए कर रहा था, यानी कि भारत में आतंकवाद फैलाने के लिए उस पैसे का इस्तेमाल कर रहा था।
जी।
क्योंकि दाऊद इब्राहिम जब भारत छोड़कर चला गया तो उसके बाद से उसने पूरी तरीके बदल दिए अपने वसूली का, अवैध कब्जा करने, जमीन का नेगोशिएशन करने का उसका पूरा काम हो गया था, जिसमें Nawab Malik ने किस तरीके से फर्जीवाड़े से उसने एक पूरे प्लॉट पर कब्जा किया और उसके बाद जो दूसरे फ्लैट्स इसके हैं उस पर भी ED ने कोर्ट से इजाज़त मांगी थी कि ये सारे प्रॉपर्टी, करीब आठ प्रॉपर्टी ऐसे हैं जिसकी लिस्ट बनाई गई है और सारे के सारे Nawab Malik उसके परिवार के लोगों के नाम से रजिस्टर्ड है, जिसमें ज़मीन भी है, फ्लैट भी है, मकान भी है और उसके अकाउंट तो पहले ही जब्त किए जा चुके हैं।
जी।
तो इसका मतलब है कि अब Nawab Malik पहले से जो जेल में है उसका पूरा परिवार सड़क पर आने वाला है, सारी संपत्ति जब्त होगी और फिर इसमें आगे की जो कार्रवाई होगी उसमें शरद पवार भी फंसने वाले हैं।
जी। जी बिल्कुल। तृणमूल कांग्रेस के बीरभूम जिला अध्यक्ष Anubrat Mandal को लॉटरी में एक करोड़ रुपए का इनाम मिला था। इस मामले की CBI ने जांच तेज कर दी है। लॉटरी मामले में पूछताछ के लिए CBI के अधिकारियों की एक टीम Asansol Jail पहुंची। बता दें कि Anubrat Mandal गाय तस्करी के मामले में जेल हिरासत में है। राजीव जी, पूछताछ में क्या कुछ खुलासा हुआ?
देखिए, ये जो मामला है ये बहुत गंभीर मामला है।
जी।
ऐसा नहीं है लोगों को अभी तक ये समझ नहीं आया है, CBI इसकी पूछताछ कर रही है कि आखिर ये लॉटरी घोटाला है क्या। एक टीएमसी के नेता को बार-बार, कई नेताओं को ऐसा हुआ है कि एक करोड़ की लॉटरी लगती है Anubrat Mandal को। Anubrat Mandal जो पहले से ही करोड़ों रुपया कमाता है गाय तस्करी, यानी यो जो इस बीच जो गाय तस्करी का मामला आया था जिसमें ये जेल के अंदर है। अब CBI को जब इसका कंप्लेन मिला तो उसके बाद CBI की टीम उन सारे जगहों पर गई जहां-जहां से लॉटरी का वो टिकट मिला था जो Anubrat Mandal के खाते में जिसका पैसा गया, यानी एक करोड़ रुपए की लॉटरी किस कंपनी की थी, उस कंपनी ने किस वेंडर को दिया और वो वेंडर के पास गया तो उसने बोला कि मेरा तो यहाँ तो कोई रिकॉर्ड ही नहीं है कि Anubrat Mandal के नाम से कोई लॉटरी लगी है।
जी। जी।
उसके बाद आगे के वेंडर जिसने बताया कि दूसरे वेंडर को हमने सप्लाई किया था, वो सारे मामले में कहीं Anubrat Mandal के नाम से लॉटरी की टिकट है ही नहीं, लेकिन फिर भी Anubrat Mandal के नाम से एक करोड़ की लॉटरी लगती है।
जी।
तो ये जो सारा का सारा मामला है ये कोई एक Anubrat Mandal का नहीं है, बल्कि पश्चिम बंगाल में लॉटरी के खेल का है, जिसके माध्यम से बंगाल में ब्लैक मनी को व्हाइट मनी बनाने का कारोबार चल रहा है और उसमें ममता बनर्जी तक इसकी जांच जाएगी, क्योंकि ममता बनर्जी के इशारे के बिना वहां कुछ भी नहीं हो सकता। ये जो पिछले दिने पार्थ चटर्जी के घर से 50 करोड़ कैश पकड़े गए थे, ऐसे कई नेता हैं जो भ्रष्टाचार में फंसे हुए हैं, सैकड़ों करोड़ का घोटाला हो रहा है।
जी। जी।
ये सारे घोटाले के पैसे जो वाइट में कन्वर्ट किए जाते हैं, उसमें एक मामला लॉटरी का भी है, जिसमें फर्जी तरीके से लॉटरी निकाली जाती है, लॉटरी के टिकट बेचे जाते हैं, उसके शेयर खरीदे जाते हैं और फिर उन फर्जी टिकटों के आधार पर करोड़ों का खेल होता है।
जी बिल्कुल। हिमाचल प्रदेश विधानसभा चुनाव में बीजेपी की जीत के लिए पीएम मोदी ने हुंकार भर दी है। पीएम मोदी आज मंडी के सुंदरनगर पहुंचे। सुंदरनगर में 500 मीटर लंबे रोड शो से मोदी ने कांग्रेस को झूठा करार दिया। पीएम ने कहा कि झूठे वादे व गारंटी देना कांग्रेस की फितरत रही है। 2012 के घोषणा पत्र में कांग्रेस ने जो वादे पत्र में किए थे एक भी पूरा नहीं किया गया। बीजेपी जो संकल्प लेती है पूरा कर कर दिखाती है। राजीव जी, पीएम मोदी के इस दौरे के क्या मायने हैं?
देखिए, पीएम मोदी ने एक दिन में एक रैली में पूरी बाजी पलट कर रख दी है।
जी।
Kejriwal तो पहले से ही हिमाचल से आउट हो गया है। अरविंद Kejriwal शुरुआती दौर में जब चुनाव की सुगबुगाहट हुई थी तो उस समय गुजरात और हिमाचल प्रदेश दोनों जगह गए थे, भगवंत मान को साथ लेकर गए थे।
जी।
आम आदमी पार्टी जब पंजाब में चुनाव जीती तो अरविंद Kejriwal को लगा कि चलो हिमाचल में भी थोड़ा बॉर्डर स्टेट है तो वहां पर भी पंजाब का प्रभाव पड़ेगा। लेकिन दो तीन दौरे भगवंत मान, अरविंद Kejriwal उनके टीम ने किए और उसके बाद जो कुछ आम आदमी पार्टी में लोगों को शामिल किया था वो भी भाग के भारतीय जनता पार्टी ज्वाइन कर लिए।
जी।
उसके बाद दूसरी बार क्या हुआ, कांग्रेस अपना जोड़ लगाने लगी है, प्रियंका गांधी मैदान में कूद गई हैं और उसके बाद अब राहुल गांधी भी आने वाले हैं।
जी।
लेकिन इस बीच कुछ परेशानी भारतीय जनता पार्टी के अंदर हो रही थी। इन फाइटिंग की बात कर रहे हैं कि अंतरकलह हो गई थी, टिकट जिसे नहीं मिलता है वो बगावत करने पर उतारू हो जाता है।
जी।
लेकिन जैसे ही पीएम मोदी ने कमान संभाली, एक रैली है, उसमें जो भीड़ जुटी है, जिस तरीके से लोगों का रिस्पॉन्स रहा है, उससे तो यही लगने लगा कि अब जो बगावत करने के मूड में थे वो भी फिर से वापस आ रहे हैं।
जी।
अब कांग्रेस के लिए एक तरह से पहले से ही अनकंफर्टेबल जैसे सिचुएशन थी। कांग्रेस का कोई ऐसा उम्मीदवार तक नहीं है, सात सात आठ आठ बड़े नेता हैं, लेकिन उनको सीएम का चेहरा नहीं मिल रहा है। तो ऐसे में कांग्रेस पहले से ही मुश्किल में थी और सिर्फ और सिर्फ कांग्रेस को ऐसा लग रहा था कि हिमाचल का इतिहास रहा है कि एक बार भाजपा, दूसरी बार कांग्रेस, तो इसलिए उस रोटेशन के आधार पर कहीं कांग्रेस को जीत मिल जाए लॉटरी की तरह, लेकिन मेहनत कुछ नहीं था।
जी।
अब पीएम मोदी ने कमान संभाली, एक रैली हुई, उसके बाद पूरे हिमाचल का मूड ऐसे बदला है कि ऐसे फिर से उत्तराखंड की तरह यहां भी इतिहास बनेगा, दोबारा भारतीय जनता पार्टी की सरकार बनने की पूरी संभावना दिखाई पड़ रही है।
जी। जी बिल्कुल।
आखिरी खबर में बात करेंगे पाकिस्तान में इमरान खान की बढ़ती मुश्किलों की। पीटीआई के अध्यक्ष इमरान खान के सेना पर लगाए गए आरोपों पर पाकिस्तान सेना ने इमरान खान को करारा जवाब दिया है और संघीय सरकार से बिना किसी सबूत के संस्था और उसके अधिकारियों को बदनाम करने के लिए जिम्मेदार लोगों के खिलाफ कानूनी कार्रवाई शुरू करने का अनुरोध किया। राजीव जी, क्या इमरान वर्सेस आर्मी शुरू हो चुका है?
देखिए, इमरान खान क्या आर्मी जो पाकिस्तान की है वो पलटी मारती रहती है अरविंद Kejriwal की तरह।
जी। जी।
हर जगह पर वो इमरान खान जी के तरह या फिर शहबाज शरीफ की तरफ, ये किसी के तरफ ऐसे अचानक से नहीं झुकती है। उसको जब लगता है कि किसको प्रोटेक्शन देना है जिससे हम प्रोटेक्ट हो सकते हैं, उसी के साथ खड़ी रहती है।
जी।
जैसे इमरान खान जब प्रधानमंत्री बना था तो उस समय भी आरोप क्या लगे थे, विपक्षी, पूरी विपक्षी पार्टियों ने, यही भुट्टो परिवार या नवाज शरीफ का परिवार, सब लोगों ने मिलकर आरोप लगाया था कि इमरान खान इलेक्टेड नहीं सिलेक्टेड प्राइम मिनिस्टर हैं। यानी पहले इसे सिलेक्ट किया गया आर्मी के द्वारा, आर्मी ने इसके लिए पूरी फील्डिंग की और उसके बाद चुनाव में बहाना बनाया गया कि लोकतांत्रिक तरीके से हो रहा है, सारे बूथ वोट कैप्चर हुए और एक तरीके से जो इमरान खान को प्रधानमंत्री बनाया गया, चुना नहीं गया।
जी।
तो ऐसे में उस समय के आरोप आर्मी और इमरान खान के गठबंधन के लग रहे थे, गठजोड़ के लग रहे थे।
जी।
लेकिन जैसे ही इमरान खान कमजोर हुआ, उसके आसपास की पार्टियों ने उसका साथ छोड़ दिया, उसको बहुमत नहीं रही और सरकार बदल गई, शहबाज शरीफ आया। तो उसके बाद आर्मी को भी लगने लगा कि अब तो अगला जो जनरल है वो शहबाज शरीफ चुनेगा, दोनों को मिलजुल के आगे रखना चाहिए, क्योंकि इमरान खान पर उन लोगों को भी भरोसा नहीं था। और इसलिए इमरान खान जब आर्मी के खिलाफ कुछ बोलना शुरू किया तो आर्मी ने, आईएसआईएस ने, जो आईएसआई है वो भी इमरान खान के खिलाफ हो गया और उसके ऊपर आरोप लगाने लगा। तो ये पूरा खेल जो रचा हुआ है ये आर्मी का ही है। अब आर्मी आगे आई है और ये लोग शहबाज शरीफ की सरकार को कह रहे हैं कि कार्रवाई करें। तो कार्रवाई करने का मतलब क्या है? अब तो उसको मारने की साजिश हुई, उसके बाद उसको जेल भेजने की साजिश होगी। अब एक तरीके से आर्मी अपना शासन बनाए हुए है, आर्मी का ही अधिकार हो गया है। लोकतंत्र सिर्फ दिखावा है, ये दिखाने के लिए है दुनिया भर के देशों को, ताकि ऐसा ना हो कि फिर से अगर वहां आर्मी के कब्जे में सरकार चली जाए तो उसके बाद पाकिस्तान के ऊपर प्रतिबंध लगने लगे।
जी।
अभी एफएटीएफ के ग्रे लिस्ट से बाहर आया है, फिर से वो ग्रे लिस्ट में, ब्लैक लिस्ट में चला जाएगा, आर्थिक प्रतिबंध लगेंगे। इसलिए इस डर से सिर्फ एक डमी प्राइम मिनिस्टर बनाया जाता है और उस प्राइम मिनिस्टर को सारी तरह से संचालित करता है वो सेना है। तो सेना का ही कब्जा है वो इनडायरेक्ट तरीके से। और जब इमरान खान के खिलाफ कार्रवाई होगी तो जो खूनी संघर्ष चलेगा उसके बाद सेना को मौका मिल जाएगा कि ऐसे हालात में अब जरूरत है कि सेना ही सरकार बन जाए, सेना का कब्जा हो जाए शासन पे, और फिर ये लोकतंत्र का जो दिखावा चल रहा है वहां वो भी खत्म हो जाएगा।
जी। बहुत बहुत धन्यवाद राजीव जी बातचीत के लिए।
धन्यवाद।
खबरों का पंचनामा में आज के लिए इतना ही। देश विदेश की बाकी खबरों और उनके सटीक एनालिसिस के लिए देखते रहिए Capital TV. हमें लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और Capital TV को सब्सक्राइब कीजिए। नमस्कार।